अज दिन है 19 चलाई टाइम हो चुका है सुबह के 11 और आज मैं इंट्रोड्यूस कराता हूं आपको इस लव दी आज बूज जा रहे हैं बूज जहां हुई थी शोटिंग पीके मुवी की और ही पर जा रहे हैं तकरीबन यहां से 20-25 मील का वो रास्ता है तो ज़्या टाइम ह लगेगा रास्ते में दिखते हैं भी किती देर में पहुंचते हैं हम हाइवे पर आ चुकी है यह पारिस की बॉर्डर नस्दीक है बॉर्डर लगबग 70-80 मील है और बॉर्डर पर कुछ भी नहीं यह चेकिंग होती है सिधी बस निकोई जाओ कोई पास्पूट नहीं कोई स्टैंप नहीं है सही है यार यूरोप सब एक हो गया मिलके अगर एशिया भी होई एक तो अच्छी बात है कुछ कंट्रीज करें है फ्री ट्रेड हो इससे फैदा ही है दुनिया का से पहुंसा थोड़ने को काड़ियां बिल्कुल लोग अपनी लेन में चला रहे हैं कोई इदर उदर नहीं आ रहा कोई होड़ नहीं है कोई कुछ नहीं अभी तक जब से आयों होड़ नहीं सुना लेकिन जब इंडिया जाओंगा तो कोई पीपी सुना है तो अभी हैं बर्गर किंग में रास्ते में एक गैस्टेशन था तो वहां पर हैं अभी तो आपको प्रीच प्रीच बार्ड़ प्रीच अजिए नहीं ड्रीच टाइख नहीं है और यहां पर जो घर अभी मैंने देखे यह पीछे भी एक मेरे घर है यह बना है 1669 में इतने पुराने घर है इन्होंने इसको चेंज नहीं किया कि पुराने घर तोड़कर यह नए घर बनाएं यह देखिए यह घर है 1808 में बना है यह लगदाग धाइसो तीन सो धाइसो दो धाइसो साल पहले का सभी पुराने ही है बहुत अगर दोजार उन्हें इसमें कोई नहीं होगा इन्होंने पराणी कंश्रक्शन को नहीं तोड़ बलकुल नहीं है और अभी हम प्रस्थान कर रहे हैं जहां पीखे मुई की शूटिंग वही थी बहुत दिल कर रहा था यहां पर आने के लिए और फाइनली पहुंच चुका हूं ज्यादा दोर नहीं है यहां से सेंटर है वहीं पर शूट हुआ था जो रिवर है जिसमें व अभी अभी आपको दिखाऊंगा मैं जो कंसर्ट था जिसमें वह अभीता बच्चन जी का नाम यूज किया था और हमके पीता शरी का तो वह भी आएगा यहीं परी और यह बिल्डिंग है 1613 1613 में यह बिल्डिंग बनी है अभी तक की सबसे ओल्डेस जो हमने यहां पर एक्स्प्लोर की है जैसे जैसे चल रहे हैं वैसे वैसे जिस यर में यह बिल्डिंग की इसको लिखा हुआ है और यह है मेरे साथ सामने एक और चर्च यह चर्च है यह है 17th century का है जैसे जैसे जा रहे हैं तो वैसे वैसे घरों के सामने लिखा हुआ है कि यह कब बने है यह है 1679 1679 में जो सेम 17th century है तब का यह होटल है कुछ और घर साथ में देखिए आप यह भी लगबग इस पर नहीं लिखा सन कौन से सन में हैं लेकिन घर पुराना यह भी कंसुक्शन बहुत पुराना आर्किटेक्ट्री यह वो लदी है जहां पर अनुष्का और जो हीरो था असुषान सिंग इसी से वो निगे थे और यह वो बेजा यहां पर और उस साइड से अधर चला है वहां से वो दोड़ते हुए आये थे पाजी इडगाल दसो तानो किता पता लगया थी किते शुटिंग होने हैं पीके मुई दी अधर बैक्स पता लगया थी है अच्छा अधर नव पॉला ही है सोचाएगा कि आमिरखान अधर नी आया अनुष्का यह ती इनुष्का ने खोटों से नहीं की उसका रीजन यह था जनौन सा रीजन था वो रीजन ये था कि जो उसकी लुक है उस फिलम में वो एक नहीं लुक थी तो वो शी डॉंट वांट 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 तो रिवीन उखर लुक की पहले ही वो लुगों को पता रग जाए कि लुक हो तौन सी यू स्करियस मूवी में सुग में डेखर थार में रिजने खा कि दिलम मेंगे के लाओ मुवश में जाए थरा रवलाच मों यू सरी वेलिजन भेड़े व्यू कि वांट कि बाप बाध भांट sarà जह दूता है Clos menos यह इसका प्राइज है 15 यूरो और इंडिया में चौली प्रिजार पेजी प्रिजार पेजिए नपे जेल दी या चापियाने यूरोप जो है वो लगमद आलबू सारा सी में कुछ फरक नहीं है आपको इससे पहले मैं आल्स में था अब मैं बूज में आया हूँ तो इतना फरक नहीं लग रहा बस नामों का फरक है कि आप इससे माल्स में हो बूसल में हो आप अभी बूज में हो तो सेम है दिखें नीचे मैं अभी आपको दुखाऊंगा सेम वही पत्था रही है नीचे नीचे लेकर अब जगा कुछ वर्ज नहीं अभी मेरे पास पहने के लिए और ये रेस्टरांट्स सेम ओपन साइड बाहर बैठके लोग अनंद ले रहे हैं अपने फाने पिने का यह है वो मेरे पिछे म्यूजियम को वह यूज किया था शूटिंग में और अभी हम बात कर रहे थे तो यह कह रहे थे एक शौट को जो आइस्क्रीम वाला शौटा कितनी बार लिया अभी वो जो सामने वो है स्टेर्स हैं जहां पर यही वो जगा है जहां पर वो रड़का एक्सा टेकेट एक्सा टेकेट बेच रहा था और एक ओल्ड एक्टर से हमारे जो पुरानी फिल्मों में जिनको आइस भज सेम दारी यह कि दास्व पगरा बार दोंके ता प्रेची इस प्यानी है जोड़े चोड़े भूख लगी भूख लगी थोड़ी सी प्यास लगी प्यास लगी और इस भूफ और प्यास के चत्रों ने हमें लाकर बिठा दिया है इस खूपसूरत से रेस्टों है इस अरारा मुझे है अला अन्नी रहा मज़ा करें तो अब ही ओड़े कर दिया है निखने के आठाने के लिए 30 बिए और हो भी तरीन और है यह इस स्पेशल, इस स्पेशल, इस स्पेशल, इस स्पेशल, बहुती फेमस वहान है झाल झाल कि अधिया में था मैंने फिल्म देखी थी मुवी पीके अब से मेरे मन में था कि मैं प्रूज जरूर जाऊं तो राजविर से मैंने बात कि थी जब मैंने आना था प्लेंड करना तकना चर्चिस की घंटियां भज रही है अगर आपको पिछे से अवाज आए चर्च बहुत है लेकिन अभी में किसी चर्च के अंदर नहीं किया प्राग में मैं गया था अगर आपने मेरी वीडियो देखी हो प्राग ऐसे लोगा रहा तो वो अंदर चर्च थे इसके और ये फिर आगया सेंटर का अरिया भूम भूम के हम वही आगे हैं और ये इच्छे वही वीजिम है पीके मोही का और सामने इसके ये रेस्टरांट्स है जिसके तरफ ये छोटे-छोटे फूल लगाए हुए है इनोने इस तरफ भी आप जाओगे आपको कुछ ना कुछ नाया मिलेगा थैंक्यू लोग बहुत खुश हैं और मुझे भी उनको देकर बहुत खुशी होती है बहुत अच्छा लगता है लोगों में बहुत प्यार है कोई भी आपको कभी भी यहां पर अंसेफ जो है वो फील नही सब लोग इंज्वाए कर रहे हैं कुछ लोग गोड़सवाई कर रहे हैं शाही गोड़सवारी और यह चीज़ प्राग में भी थी सेम है घोरों को आप साइज देखिए कुछ पुराणी विंडेज गाड़ियां है लोग उस पर सैल कर रहे हैं रिक्षाज उस पर सैल कर रहे हैं और यह इसका साइज देखिए गोड़े का अब भी गोड़सवारी हमने नहीं की और फाइनली वाट वी डिसाइड वी डिसाइड तो इत लोकल फूद हम लोकल फूद रहे करेंगे प्लैन का इंजिन प्रेस्टरंड का लेकिन वह फूड़ा साथी बूरा यहां से क्ञ Woods kommen लोकल थाय thing but अ ठाइनल भीन प्रेसर दे देलिन गेल्ग का वी ड्रशब्स में on प्रक्ष्श स्क्राइड प्रण को करेंशन झान में ड्पोबस प्र aindaईक्भ pri एक दिन प्रूज नहीं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्रूज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंज के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें आपके बैल नोटिफिकेशन यूप्रेस कीजिए तो अभी के लिए बट बाए टेक केर सच्छी अकाव